Usually, शादी के केस में, दूलहे लोग, ग्रूम्स, दो टाइप के सूद्स इला सकते हैं एक है पैंट के कपड़े का, जो मैने पैना है, जो या एक्जाम्पल्स मेरे आगे है, मेरे पीछे है या फिर या फिर ये शेरवानी के कपड़े के सूच या फिर ये या फिर ये सो ये टोटली डिसाइड करता है आपके चॉइस आपकी बजट एन आपकी नीड के ऊपर थैंक यू अगर एज़ ग्रूम एज़ दूलहा अब सूट के ऑप्शिंस दून रहे हो अगर आपको न्यूटरल कलर्स जैसे ब्लैक नीवी ब्लू या फिर ग्रे में सूट नहीं सिलाने आप पेस्टल कलर्स में सूट सिला सकते हो या फिर फैंसी कलर्स में सूट सिला सकते हो बहुत बात हो friends, आप आपके partner के outfit के color के साथ भी आप suit का color match कर सकते हो And friends, अगर आपको multi-purpose suit चाहिए, कि आप उसको officially, professionally भी आगे use कर सको Then of course friends, navy blue, black and grey जैसे neutral colors बहुत अच्छे option बन जाते है उसमें आप जरा सी novelty ला सकते हो Plain suit से लाने से अच्छा है, कि आप texture, checks या फिर lining वाले suit से ला लो जो functionally भी use कर सको and आगे जाके officially भी use कर सको Thank you 2P suit and 3P suit, ये दोनों formats को हम officially भी पहन सकते हैं and function में भी पहन सकते है Friends, ये एक pant का कपड़ा है ये pant के कपड़े का मैंने blazer बनाया है ये ही pant के कपड़े का, अगर मैं blazer के साथ pant भी बनाऊ, then उसको two-piece बोलेगे and of course, अगर इसी pant के कपड़े का मैं waistcoat बनाऊ, then वो three-piece हो जाता है Friends, अगर अप looks की बात करो, then of course, three-piece suit का look हमेशा two-piece suit से जादा अच्छा आएगा अगर अब budget के point of view से बात करो, then friends, waistcoat का cost 1000 से 1500 रुपीस naturally बढ़ जाता है Okay, so जैसा कि मैंने कहा, minimum 1000 से 1500 एक waistcoat का cost बढ़ जाता है Friends, ये minimum cost है अगर budget अपका reason नहीं है, then three-piece suit को आपको एक जादा preference देना चाहिए कि अगर चाहिए